Good morning students, welcome to BVN online classes. Students, जैसा कि आप जानते हैं, अब तक हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स तक कर चुके हैं। आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। तो let's start question number seven. Question number seven में हमसे कहा गया है स्टूडेंट्स, वेट ए मिनट, क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है हमसे, ए सर्कुलर फ्लावर बेड है जो surrounded by four metre wide, जो कि चार मीटर चौड़े रास्ते से घिरा हुआ है। Diameter of the flower flower bed is sixty six metre. उस फ्लावर बेड की जो डायमीटर है वो सिक्सटी सिक्स मीटर है। What is the area bed के साथ साथ जुड़ा हुआ है, अलग से नहीं है। अलग होता तो हम उसका फिर सिर्फ एरिया सिर्फ पाथ का निकाल लेते, हमें फ्लावर बेड के ये डायमीटर की कोई ज़रूरत ही नहीं होती। इसीलिए हमें क्या करना होगा, फ्लावर बेड का एरिया निकालना होगा, उसमें से और साथ साथ फ्लावर बेड प्लस पाथ का एरिया भी निकालना होगा। दोनों का एरिया निकालने के बाद हम फ्लावर बेड विद पाथ का जो एरिया है उसमें से ओनली फ्लावर बेड का एरिया को माइनस कर देंगे, ओनली पाथ का एरिया रह जाएगा। तो लेट्स सी, डायमीटर दे रखी है स्टूडेंट सिक्सटी सिक्स मीटर, क्योंकि हमें क्या चाहिए होती है, हमें रेडियस चाहिए होती है। रेडियस आपकी डायमीटर की हाफ होती है, आधा कर देंगे, it means thirty three metre. Now radius of the flower bed with four metre wide path, four metre wide path के साथ हमारी रेडियस क्या हो जाएगी, चार फोर मीटर क्या होगा इसमें स्टूडेंट्स हमारा ऐड कर दिया जाएगा। देखिए इसमें हमने ऐड कर दिया, कितनी होगी, thirty seven metre. According to the question area of bigger circle, ये हमारा बिगर सर्कल का हो गया, ये हमारा स्मॉलर सर्कल, ये हमारे स्मॉलर सर्कल की रेडियस हो गई। हमारा स्टूडेंट्स देखिए इन्होंने हमें करके दिखाया हुआ है पाई आर स्क्वायर माइनस, यहाँ हमें जब बिगर सर्कल लिया तो उन्होंने बिगर आर कर दिया, और जब स्मॉलर सर्कल लिया तो स्मॉलर आर कर दिया। मतलब area of area of circle होता है स्टूडेंट्स पाई आर स्क्वायर, हमारे पाई आर स्क्वायर होती है। पाई की वैल्यू हमें स्टूडेंट थ्री पॉइंट वन फोर कहा गया है, तो स्टूडेंट्स पाई की वैल्यू हम थ्री पॉइंट वन फोर ले लेंगे, इसमें थ्री पॉइंट वन फोर ले लेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। और हाँ, जो हमारी बिगर आर है, देखिए पाई आर स्क्वायर, इसे करने के दो तरीके हैं। एक तो ये जो तरीका इसमें दिखा रखा है, पहले मैं इसे समझा देती हूँ। इन दोनों में से देखिए पाई को कॉमन ले लिया, अंदर एक बिगर आर माइनस में स्मॉलर आर रह गया। पाई हमारे बिगर आर, आर की वैल्यू है थर्टी सेवन, स्मॉलर आर की वैल्यू है थर्टी थ्री, तो थर्टी थ्री का स्क्वायर माइनस में पट्टी बन रही है। नेक्स्ट क्लास में आप जाओगे तो आप बहुत अच्छे से पढ़ पाओगे। इसका हमारा रूल होता है ए प्लस बी, जब हम इन्हें खोलते हैं तो इसका मतलब होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो स्टूडेंट्स ए प्लस बी और ए माइनस बी, देखिए इस तरह से हम इसको कर देंगे सॉल्व। नेक्स्ट आगे देखिए हमारा, देखिए आप इसको Thirty three plus thirty seven, seventy हो गया, थर्टी सेवन में से थर्टी थ्री को माइनस करेंगे फोर हो गया। स्टूडेंट्स इनके बीच में हमारा ये मल्टीप्लाई लगा हुआ है, देखिए यहाँ पे कुछ नहीं लगा तो इसका मतलब है हमारा मल्टीप्लाई होगा। तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, मल्टीप्लाई करके आ रहा है eight hundred seventy nine point twenty millimetre, sorry milli metre square. ये आपका क्या हो गया, एरिया ऑफ पाथ। दूसरा तरीका ये है स्टूडेंट्स कि हम इनकी वैल्यू रख लें, three point one four multiply, यहीं से इसको आगे ना बढ़ाएं, यहीं से हम इसको सॉल्व कर लें। Multiply thirty seven multiply thirty seven minus three point one four, ये हमारा एक पार्ट हो गया। दूसरा multiply thirty three multiply thirty three, इसको सॉल्व कर लीजिए और फिर इसे सॉल्व कर लीजिए, जो भी दोनों का आंसर आए उनका आप क्या कर दें, माइनस कर दें, तो आप एरिया ऑफ पाथ निकाल पाएंगे। तो ये क्वेश्चन था question number twenty seven. Now next question is, next question है आपका, यह आपका एक मैजिक स्क्वायर दे रखा है जिसमें रो है, कॉलम है और डायगोनल है। उनका अगर हमारा सेम सम आएगा तो वो मैजिक स्क्वायर है, आपको पता है ये चीज़ तो। लेकिन अगर उनका सेम सम नहीं है तो हमारा ये मैजिक स्क्वायर नहीं है। हमें ये बो-, ये जो स्क्वायर है इसको चेक करके बताना है कि क्या ये मैजिक स्क्वायर है या नहीं। तो देखिए ये हमारी रो हो गई, ये हमारे कॉलम हो गए। तो अब इन्हें ऐड कर लीजिए। देखिए फर्स्ट रो मैंने ऐड किया, फर्स्ट रो को, तो क्या आ रहा है, minus nine, second four three seven और two nine, minus minus plus होते हैं क्योंकि, तो यहाँ भी माइनस नाइन, माइनस सिक्स और माइनस सेवन आपका माइनस थर्टीन, प्लस का फोर है तो माइनस थर्टीन में से प्लस फोर करेंगे तो यहाँ भी माइनस नाइन, तो तीनों माइनस नाइन आ रहे हैं। ये तो हमारा इजी है। यहाँ देखते हैं स्टूडेंट्स कॉलम्स में हम इसको, ये तीनों है तो माइनस नाइन यहाँ भी, minus ten minus three minus thirteen, plus four है तो माइनस नाइन यहाँ भी, माइनस टू और माइनस सेवन यहाँ भी माइनस नाइन आ रहा है। आपका कॉलम में भी हमारा सेम आंसर आ रहा है। अब डायगनल्स चेक करते हैं स्टूडेंट्स, ये हमारे डायगनल्स हो गए, डायगनल्स में हमारे नंबर ये आते हैं माइनस सेवन और minus three minus ten plus one minus nine. Second diagonal हमारा ये है माइनस सिक्स माइनस थ्री आपका माइनस नाइन, तो ये भी हमारा माइनस नाइन आ रहा है। तो हमारे सभी के आंसर देख पाए, आप देख पा रहे हो, रे, रो कॉलम और डायगोनल सभी के आंसर हमारे माइनस नाइन आ रहे हैं। तो ये मैजिक स्क्वायर क्या है हमारा, ये सभी के सम इक्वल आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये हमारा मैजिक स्क्वायर है। Now next question is, next question है students, in the given figure L parallel है एम के, find the unknown angle. Sorry students ये गलत सम आ गया है, एक मिनट, ये क्वेश्चन आएगा पहले ट्वेंटी नाइन, क्वेश्चन वो भी है बट वो थर्टी है, पहले हम पहले ट्वेंटी नाइन करेंगे। Find the parameter of perimeter of triangle A B E rectangle B C D E. Third point पूछा हुज पैरामीटर इज ग्रेटर, किसका पैरामीटर आपका ज्यादा है। तो एज you see students हमें इस फिगर में दिखा रखा है, ये देखिए स्टूडेंट्स, ये एक ट्राइंगल है, नीचे एक रेक्टेंगल दे रखा है। आप देख पा रहे हो तो इन दोनों में रेक्टेंगल और ट्राइंगल में जो एक रो है यानी एक लाइन है हमारी, वो हमारी क्या है, दोनों में कॉमन है। यानी कि जब हम ट्राइंगल में लेंगे तो टू और थ्री अपॉन फोर हमारी इस वाली रो की, हमारी इस वाली लाइन की वैल्यू हो जाएगी। जब हम रेक्टेंगल का निकालेंगे तो ये हमारी क्या हो जाएगी, ये हमारी लेंथ हो जाएगी। तो स्टूडेंट सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम ए बी ई निकाल लेंगे, ट्राइंगल ए बी ई का एरिया। एक साइड आपकी दे रखी है ए बी यानी कि five upon two, B E two three two और थ्री अपॉन फोर और ए ई आपका थ्री और three upon five. Perimeter A B E का फॉर्मूला होता है students, A side side plus side plus side, तीनों साइड्स को ऐड कर लेंगे क्योंकि तीनों की वैल्यू ही अलग अलग है। दैट्स मीन वो स्केलन ट्रायंगल है, side plus side plus side, तीनों साइड की जो भी खोलने के बाद हमारे हमारा तीनों का ही जो डिनोमिनेटर है वो अलग अलग आ रहा है, इसलिए तीनों का ही एलसीएम निकाल लेंगे क्योंकि हमें डिनोमिनेटर सेम करना ज़रूरी है। डिनोमिनेटर आपका एलसीएम आया ट्वेंटी, तो दैट्स मीन आपका जो डिनो डिनोमिनेटर हो जाएगा वो क्या होगा, ट्वेंटी। टू की टेबल में ट्वेंटी होता है टेन टाइम पे, फोर की में फाइव टाइम पे और फाइव की में फोर टाइम पे। तो ये देखिए हमने न्यूमिनेटर को उसी हिसाब से उन्हें मल्टीप्लाई कर दिया है। तीनों के मल्टीप्लाई करके जो आंसर आ रहे हैं वो यहाँ लिखे हुए हैं, इन्हें ऐड कर देंगे। ऐड करने पे आ रहा है आपका one seventy seven upon twenty. इन्हें मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के बाद आता है आपका eight all seventeen upon twenty. तो perimeter of triangle A B E है eight all seventeen upon twenty. Now इसका जो अगला पार्ट है यानी कि rectangle B C D E, तो बी सी डी ई में देखिए बी ई आपकी जो दे रखी है वो है two all three upon four और ई डी आपकी दे रखी है थ्री अपॉन फाइव। तो देखिए आप इसका आगे का पार्ट यहाँ पर इस जगह है, देखिए वही चीज़ जो मैंने अभी आपको बोली बोली थी। पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल होता है student two multiply length plus breadth, तो आपका two multiply two all three upon four plus three upon five, दोनों को खोल लीजिए। आपका खोलने के बाद ये आंसर आ रहा है आपका। हम दोनों का एलसीएम लेना पड़ेगा क्योंकि डिनोमिनेटर अलग अलग है, तो दोनों का एलसीएम लेने के बाद ट्वेंटी आएगा। फोर की टेबल में ट्वेंटी फाइव टाइम पे होता है और फाइव की टेबल में फोर टाइम पे। दोनों को ऐड कर लीजिए। ऐड करने के बाद आ रहा है आपका सिक्सटी सेवन अपॉन ट्वेंटी। ये टू अभी भी बाहर है, वो अभी भी बाहर रखा हुआ है। देखिए इसका ट्वेंटी आपका एलसीएम आ रहा है, तो हमारे जो ट्रायंगल का एलसीएम था वो भी ट्वेंटी आ रहा था। तो दोनों के डिनोमिनेटर को हम कॉमन ही रहने देते हैं, कट नहीं करते हैं, अदरवाइज टू से ट्वेंटी डिवाइड भी हो सकता है। तो दोनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए न्यूमिनेटर्स की one thirty three upon twenty, क्योंकि कंपेयर करने में स्टूडेंट्स ये हमारा ईजी हो जाएगा। मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया six all fourteen upon twenty, तो पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल हो गया six all fourteen upon twenty. Comparing कर लीजिए आप दोनों में, दोनों के देखिए एलसीएम सेम है तो कंपेयर करने में हमारे लिए इजी हो गया। One hundred seventy seven is greater than one hundred thirty four, therefore the parameter perimeter of triangle is greater than the.
है, ग्रेटर है। तो next question is, next question है in the given figure L parallel है एम के, इस गिवन फिगर में एल पैरेलल है एम के, find the unknown angle. Unknown unknown angle निकालने स्टूडेंट्स हमें, यानी कि ये वाली लाइन है, ये वाली लाइन इसके हमारे क्या है, बराबर इक्वल है, पैरेलल है, एक साथ चल रही हैं। स्टूडेंट पैरेलल का मतलब होता है जो दो लाइन साथ में चल रही होती है लेकिन कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती हैं, उन लाइन्स को पैरेलल लाइन कहते हैं। लेकिन इन्हें एक ट्रांसवर्सल लाइन ने क्या किया है, इन्हें एक ट्रांसवर्सल लाइन में कट किया है। तो आप देख पा रहे हो स्टूडेंट्स, जैसे कि देखिए ट्रांसवर्सल लाइन है, इस लाइन पर हमारे कुछ एंगल बने हुए हैं A B C D E F और जी। एक एंगल की वैल्यू भी दे रखी है स्टूडेंट्स हमें 89 डिग्री। तो देखिए स्टूडेंट्स, एम लाइन पर हमारे दो एंगल बन रहे हैं 89 और ए। ये दोनों ही एंगल को अगर हम ऐड करें तो दोनों ही हमारे कितने डिग्री के हो जाएँगे, 180 डिग्री, जो कि क्या कहलाता है, हमारा लीनियर पेयर कहलाता है। ए को आप आगे ले आइए 180 जहाँ है उस जगह आप 89 को ले जाइए तो किसका हो जाएगा, माइनस का, क्योंकि इज इक्वल टू से पहले किसका है, प्लस का। ए की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी 91। ए के ही आपके वर्टिकल अपोजिट में है हमारा सी, तो आपकी ए और सी जो है वो वर्टिकल अपोजिट में है। वी के वर्टिकल अपोजिट में है 89, तो आपकी बी की वैल्यू 89 आ जाएगी और सी की 91। इसी तरह से स्टूडेंट जो जी है वो आपकी सी के कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट है। स्टूडेंट्स हमारे कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट होते हैं जो ट्रांसवर्सल लाइन पर सेम पोजीशन पे बनते हैं पहला लाइन में, तो वो हमारे कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट कहलाते हैं। जी और सी की वैल्यू सेम होगी आपकी, तो देखिए जी और सी की वैल्यू हमारी 91 कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट। इसी तरह से एफ और बी की जो वैल्यू है वो सेम होगी, वो भी क्योंकि हमारे क्या है, कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट है। जी के वर्टिकल अपोजिट में आपका ई आ रहा है और एफ के वर्टिकल अपोजिट में आपके डी आ रहा है। तो ये आपके इस तरह से सारे एंगल आ जाएँगे, तो आपके A B C D E और एफ की वैल्यू निकालना हमारे लिए ईजी हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स आज के लिए सिर्फ इतना ही, बाकी के क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you.